ओके सर, एक दो सेकेंड। टाइम पीरियड का फॉर्मूला तुम सबको पता ही है, T equal to two pi root L upon G, सबने पढ़ा है टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन। लेकिन आज हम इस फॉर्मूले को अपने रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करके देखते हैं। यहाँ पर टाइम पीरियड किस किस चीज पर डिपेंड करता है? लेंथ ऑफ द पेंडुलम, जो इसकी लेंथ है रस्सी की, सॉरी यहाँ पे है ना बॉब की जगह मैंने क्या इस्तेमाल किया है, मेरे पास डिस्क थी जिम की तो वो इस्तेमाल कर ली मैंने यहाँ पे, ठीक है। अब ध्यान देना, अगर मैं टाइम पीरियड निकालना चाहूं तो फॉर्मूला तो ये है, और इसकी लेंथ लगभग, इस रोप की लेंथ हमने कैलकुलेट की है लगभग टू मीटर के आसपास है, टू पॉइंट वन मीटर के आसपास, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना माय डियर फ्रेंड, ये तो लेंथ हो गई, अच्छा, और हमें टाइम पीरियड निकालना है तो टाइम पीरियड पता चल जाएगा। हमने इसके सेवन ऑसिलेशंस देखे थे और सेवन ऑसिलेशन का जो टाइम आया, ऑसिलेशंस का जो टाइम आया लगभग इक्कीस सेकंड आया था, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज सुनो, एक और चीज सुनो, ऑसिलेशन का मतलब क्या होता है? जैसे कि ये पेंडुलम है, मैंने यहां से छोड़ा, मैंने इसको यहां से छोड़ा तो ये वापस यहीं आएगा, तो ये एक ऑसिलेशन हो गया। क्या हो गया? ये एक ऑसिलेशन हो गया, ऐसे गया ऐसे आ गया। अब ध्यान देना, टाइम, इसका जो टाइम पीरियड है वो इसके मास पे डिपेंड नहीं करता, इसके मास पे डिपेंड नहीं करता। लेकिन यहाँ एयर होने की वजह से डैम्पिंग होगी थोड़ी, मैं दिखा सकता हूं तुम्हें टाइम पीरियड निकालना। तो एक्चुअली में अब हम टाइम देखते हैं मास पर डिपेंड करता है कि नहीं करता। ऋषभ सर आपकी जरूरत पड़ेगी, टाइमर ऑन करना जरा यहाँ पे। ओके, नीचे लगा देना टाइमर, ठीक है, ऑन कर दो। अब यहाँ पे देखना, मैं पहले इसको खाली ऐसे ही छोड़ रहा हूं, जो इसका डिस्क का मास है और इसका कुछ लेंथ, इसका रोप का भी मास रहेगा। देखते हैं पहले क्या हो रहा है, देखो ध्यान से देखना इधर, मैंने इसे यहां से छोड़ा, यहां से छोड़ लेते हैं, तो वन टू थ्री, एक ऑसिलेशन, दो ऑसिलेशन का टाइम है पांच सेकंड, लगभग पांच सेकंड। अच्छा, अब मैं यहाँ पे साबुन के झूले की तरह मैं खुद झूल के देखता हूं इस पे। आ, सर हेल्प कर दो प्लीज, थोड़ी सी रीस्टार्ट करके। ओके सर, ओके, हेल्प कर दी आपने, बहुत बहुत धन्यवाद। अब देखना, अब देखो टाइमर लगाओ आप, पहले मैं ओ, रुक जाओ, फील ले लूं थोड़ा पहले इसका पूरा। ओके टू, ओके सर, एक दो सेकेंड, पांच सेकेंड। देखो भाई साहब, दो ऑसिलेशन का लगभग पांच सेकेंड, थोड़ा सा एरर तो आता है भाई चीजों में, लेकिन मास पर टाइम पीरियड बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता है इस ऑसिलेशन का, समझ रहे हो ना। ये है सिंपल पेंडुलम, तो समझ गए, यही है सिंपल पेंडुलम का खेल। तो ये हो गया time period T equal to two pi root L upon G. तुम सबने पढ़ रखा है, लेकिन आज तुमने इसका फील ले लिया होगा। इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए माय डियर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और वीडियो लाइक वाइक करनी हो तो वो भी कर देना my dear friends. Okay bye.